हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब बहुत अच्छे होंगे। तो चलिए आज कुछ छोटी छोटी टिप जान लेते हैं जो कि हमारे काम को काफ़ी आसान कर देता है। लेकिन फ्रेंड्स, पहली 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 बार आप मेरे चैनल पे आए हैं तो प्लीज़ प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए फिर देखते हैं। मेरी पहली टिप है कि इस तरह हम चार्जर वगैरह वाइट वाला जो हमारा वायर होता है ये काफ़ी गंदा हो जाता है कई बार, लेकिन हम लोग इस पे ध्यान नहीं देते हैं और गंदा हो जाता है तो बहुत ही बुरा लगता है। फिर हम इसमें पानी वगैरह भी नहीं लगा सकते हैं कि इसे हम सर्फ, साबुन या किसी चीज़ से धो सकें, क्योंकि इसे हम इलेक्ट्रिक में लगाते हैं, बिजली के बोर्ड में लगाते हैं। तो इसलिए क्या ऐसा करें हम कि इसे अच्छी तरह और ईज़िली क्लीन कर सकें। तो इसके लिए मैंने लिया है टूथपेस्ट और एक लिया है इस तरह वाइप, जो कि जिससे कि हम लोग बहुत सारी चीज़ें साफ़ करते रहते हैं। तो आप इसके बदले में कोई सिंपल कपड़ा ले सकते हैं कॉटन का, और उसे थोड़ा सा गीला कर लीजिए पहले तो, और गीला करके अच्छे से निचोड़ लीजिए पानी, और अब पेस्ट लगा करके और इस वायर को इस तरह आप थोड़ा सा हाथों से प्रेस कर करके अब इसे आप क्लीन कीजिए। ये देखिए कितनी ज़्यादा गंदी थी ना, और सारी गंदगी इसमें आ गई है। तो ये पेस्ट से बहुत ही ईज़िली साफ़ हो जाता है और बहुत अच्छी तरह साफ़ हो जाता है, एकदम वायर चमक जाता है। और ये हमारे घर में अक्सर होता ही है, तो हमें कुछ ढूंढना नहीं है। तो ये देखिए बिल्कुल हमारा जो काला काला सा वायर हो गया था ना, वो एकदम साफ़ हो गया है। और देखिए इसमें कितनी सारी गंदगी निकल करके आई है। तो आई होप आपको मेरा ये छोटा सा टिप ज़रूर पसंद आया होगा। तो मेरी दूसरी टिप भी है वायर को लेकर ही। जब भी हम इस तरह चार्जर को कहीं हमें ले जाना होता है तो ये इस तरह अगर हम पर्स में डाल लेना तो उलझ जाता है ये, या फिर कहीं दब जाता है, फिर सारा सामान हमारा पर्स में इधर उधर बिखरने लग जाता है। तो कुछ भी नहीं करना है आपको, इस तरह बस इसे अपने वायर के बीच वाले उसमें फंसाते हुए इसे मोड़ लेना है और मोड़ करके कोई एक रबर बैंड इस तरह आप लगा दीजिए। तो इस तरह होगा ये कि ये एकदम आप देख सकते हैं बिखरेगा नहीं और ये एकदम सेफ रहेगा। जिस भी कोने में अपने पर्स के डाल देंगे तो ये इस तरह जैसा हमने इसे पैक किया है ये उसी तरह पड़ा रहेगा। तो आपके पर्स में कोई सामान अब इधर उधर नहीं होगा और आप जब भी इसे ढूंढेंगे बहुत आसानी से आपको ये एक कॉर्नर में अपने पर्स में मिल जाएगा। तो चलिए बढ़ते हैं अगली टिप की तरफ।
तो मेरी अगली टिप है कि इस तरह हमारे घर में कॉर्नर में हम शीशे वगैरह का रैक रखते हैं, जो कि सजाने वजाने के लिए कुछ कुछ घर में डेकोरेशन के लिए हम लोग इसे रख देते हैं। जैसे कि मैंने अपने बच्चों का अवार्ड वगैरह यहाँ पे रख रखा है इसके ऊपर में। तो ये शीशा जो होता है ना, बहुत जल्दी ये गंदा हो जाता है, धूल मिट्टी पड़ता है और धूल मिट्टी पड़ते ही ये काफ़ी गंदा होने लग जाता है। तो आपको इसे साफ़ करने के लिए लेना है सैनिटाइज़र। तीन से चार बूंद इस पर सैनिटाइज़र डाल लीजिए और अगेन मैंने उसी साफ़ करने वाले वाइप को लिया है और उसे गीला कर लिया है। गीला करके उसका पानी निचोड़ दिया है बिल्कुल और इसी से इस तरह मैंने इसे देखिए हल्के हल्के हाथों से, क्योंकि ग्लास है तो ग्लास नाजुक होता है और इसकी सफाई करना भी काफ़ी मुश्किल लगता है हम लोगों को कि कहीं ये गिर ना जाए, टूट ना जाए। तो इसलिए आपको बहुत सावधानी से ये काम करना होता है। और हल्के हाथों से आप इसे पोंछ देंगे ना, आप देखेंगे बिल्कुल नए की तरह ये चमक जाता है। तो अब आप इसे पोंछिए और एकदम फटाफट से इसे सूखे कपड़े से पोंछ लीजिए, सूखे किसी भी कॉटन के कपड़े से इसे पोंछ दीजिए, आप देखेंगे बिल्कुल चमक जाएगा। ये देखिए नीचे वाला आपको गंदा दिख रहा है और ऊपर वाला ऊपर वाला हमने पोंछा है ना, तो ये देखिए ये कितना क्लीन और एकदम साफ नज़र आ रहा है। तो आई होप आपको मेरा ये टिप भी पसंद आया होगा। तो ये होती तो बहुत छोटी-छोटी टिप है, बहुत छोटी-छोटी बातें होती है, लेकिन होती हमारे बहुत ही काम की टिप है, जो कि हमें ना पता हो तो हम कई बार सोचने लग जाते हैं कि इसे कैसे करें। तो अब आप जब भी आपको शीशे का इस तरह का हमारे ये वॉशरूम में भी होता है, साफ़ करना हो तो आप इस तरह बहुत आसानी से इसे साफ़ कर सकते हैं। तो आई होप आपको मेरा ये टिप भी पसंद आया होगा। तो चलिए बढ़ते हैं अगली टिप की तरफ। तो आप देख रहे हैं ना कि कुकर में मैंने दाल चढ़ाया है और दाल ऊपर की तरफ आकर के और मेरा पूरा कुकर तो गंदा हो ही गया है, साथ-साथ मेरा गैस का चूल्हा भी काफ़ी गंदा हो गया है। और कई बार तो ऐसा हो जाता है ना कि ये पानी निकल करके और चला जाता है हमारे गैस के अंदर वाले में, जिससे कि हमारी लाइटर ख़राब हो जाती है। तो आपको इस कुकर में दाल चढ़ा जब भी चढ़ा रहे हैं, इसमें एक चम्मच डाल दीजिए और डाल करके इसे बंद कर दीजिए। और अब आप देखेंगे कि ये जब भी विसल देगा, जब भी सीटी देगा, आपका कुकर बिल्कुल ख़राब नहीं होगा। तो आई होप आपको मेरी ये सारी टिप पसंद आई होगी। अगर आपको थोड़ी सी भी मेरी टिप हेल्पफुल लगे और आपके काम की लगे तो प्लीज़ लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करें। तो मिलेंगे फिर अगली बार अगले टिप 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 में, तब तक के लिए धन्यवाद।
पसंद आए तो प्लीज़ एक लाइक कीजिएगा।